हालो फ्रेंड्स और वेलकम टू अलव यू आज हम लोग बहुत इंपोर्टन टॉपिक पर बात करने वाले हैं जैसा कि आपको पता है कि आज से मैं एंकालोजिंग इंस्पॉंडलाइटिस जो ही एक बहुत ही खतरनाग बीमारी की रूप में सामने आई है और ये आजकल के य extent of damage in the body यह हर patient to patient अलग-अलग होता है किसी को बहुत ज्यादा परिशान कर देता है कि इतना ज्यादा परिशान कर देता है कि उसकी लाइफ खराब हो जाती है और किसी को थोड़ा ही परशान करता है वो अपनी लाइफ में चल सकता है तो आज हम लोग ऐसी exercise बताने वाले है जिससे कि आप ankylosing spondylitis को control में रख सकते हैं उसको बढ़ने से रोक सकते हैं so that कि आपका further damage ना हो तो चलिए आए इनिस्टिसाइज को start करते हैं from upper side of the body से लिए के lower side of the body के लिए medical disclaimer इसे ध्यान से पढ़ें तो जिन पेशेंट्स को ankylosing spondylitis cervical region में और shoulder region में ज्यादा परशान करता है तो उसको उसको control में करने के लिए क्या क्या करना चाहिए उस exercise को start करते हैं तो जो खास्तों से cervical spondylosis की जो exercises होती है उनी कोई थोड़ा सा ध्यान रखना है यह ankylosing spondylitis पीश और Charlie's में भी एप्लिके वेला है तो डिके कंदीशन में क्या करना है आपको ने कंवंच करना है तर्कना क्या अब्क में १rig करना है क्या क्या साथधानिया रखनीë वह ध्यान रखना है सबसे पहले आपको को नेक को राइट लेफ्ट मूवमेंट देना है कुछ इस तरह से जो लेके जाना है जितना मैक्सम ले जा सके लेके जाएए पांस सेकंड तो रुकिए वान टू थ्री फूर फाइब देन इधर वान टू थ्री फूर फाइब मतलब आपका रेंज ओफ मोशन प्रॉपर होना सी जितना इस तरह जा रहा है उतना ही दूसी तरफ ब्ढ़र अचा मतलब यह शूलडर के लाइन पर आया सामने तो थीख दोणों तरफ इस तरह से कुछ लोग गलती करते हैं कि शूल्डर के लाइन में आने के चक्क्राइब करते हैं यूँ ठीक है इस त्रेस नहीं करना आ कि आपको एसे लिगाएन हे वार तू थ्री हो फाइब किसी तरह की कोई हरबरी नहीं को जलदबाजी नहीं आराम आराब है तू था थी ग्याएब अब इसके बाद नेक को राइट एंद लेफ्ट करना है इस तरह से वार तू थ्री 345 दूसरी तरफ 1 2 345 बतब आपको अपने कान को शोल्डर के तरफ लेकिया ना इस्ट्रेस नहीं करना वान टू त्री यह नहीं मतलब शोल्डर को आपको नहीं उठाना ठीक है शोल्डर अपनी पोजिशन पर ही रहेगा दूसरी तरफ 1 2 345 यह जो ओपिन एरिया इसको फील करना है इसमें स्ट्रेच आपको फील होना चाहिए इसके बाद फॉर्वर्ड बेंडिंग आपनी चिन को नीचे लगाना है वान टू थ्री फॉर फाइव बैकवर्ड ऊपर छत में आपकी नजरें चाहिए वान टू थ्री फॉर फाइव ठीक है इस तरह के पांच-पांच सेकेंड के आपको पांच से दस स्टेप करने हैं अपने सामर्थ के रखा अनुसार ठीक है इसके बाद यह तो हो गया आपका सर्वाइकल लिए इसके बाद आपके शोल्डर में जैसे सर्वाइकल ज्यादा डिस्टरब कर रहा है तो क्या एक्सरसाइज करने है उसके लिए है आप दोनों हाथों गया से लिके जाएंगे राइट एंड लेट साइड वाइस से फैला लिजे फैलाने के बाद इसको ठीक है इससे क्या होगा आपका पूरे शोल्डर मस्टर्स इंगर वाम अप हो जाएंगे और उसके स्टिफनेस काफी कम हो जाएगी जब आप यह एक्सरसाइज कर लेंगे उसके बाद आपको फील होगा कि काफी यह फ्री हो चुगा है तो आईए फ्रेंड्स स्टार्ट कर करने हैं तो सबसे पहले आपको इस तरह से बेच में ली जाना है फैरहों को मोलड लिजिए मोड़ने के बाद दून हांदों को साइडंब Ready करना है ठीक है जो कि हमने आपको पैल्विक्यों में बताई कि ठीर नहीं रिल самой तो transformate छाना है पडेक्स तoss प्रूआजैंकर работы यह वान टू थ्री फोर फाइब इस तरह के आपको पांच सेट करने है और दिन में दो बार करने तो यह रही पहली अब दूसरी एक्सरसाइज में यह इसी पोजिशन पर रहके अपने दोनों गुटनों को लेफ्ट साइड और राइट साइड लेके जाना है लेफ्ट साइड ले वान टू थ्री फोर फाइब फिर राइट साइड वान टू थ्री फोर फाइब तो यह हुए दो सेट इस तरह के आपको पांच सेट करने हैं और दिन में दो बार करने हैं अब नेक्स्ट एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज को बोलते हैं सेतु कि इसके बाद फिर से वान टू थ्री फॉर फाइब डाउन इस तरह के आपको पांच सेट करने हैं दिन में दो बार करने हैं अब नेक्स्ट एक्सेसाइज बताते हैं आपको खास्तों से हिप जॉइंट में अगर यह यह ज्यादा अफेक्टिड है तो उसके लिए करना है कि थोड़ा से नीचे थोड़ा से नीचे ठीक है दोनों हाथों को अपने सीने के जस्ट बगल्म लगाना है लगा करके धीर धीर ऊपर उठाना आपको धीर धीर उपर उठाएं यह यह वान टू थ्री फॉर फ्राइव वापस यह नॉर्मल इंडिविजुल है तो यह इतना 3, 4, 5, ठीक है, इस तरह कि आपको 5 सेट करने हैं, दिन में 2 बार करने हैं, ठीक है, तो next exercise है cat and loin position, इसके लिए आपको cat position पे आ जाना है, आ जाएगे cat position में, cat position में क्या होता है, कि आपका जो spine है उपर क्यों रहेगा, गर्दन नीचे क्यों रहेगी, ठीक है, और loin position पे spine नीचे जाएगा, और गर्दन उपर की हो जाएगे, ठीक है, तो इसमें आपको movement कराना है, cat की position पे, वापस, 1, 2, 3, 4, 5, वापस, फिर से line position पे, 1, 2, 3, 4, 5, ठीक है, फिर से, एक बार cat की position, 1, 2, 3, 4, 5, एक बार फिर से line position, 1, 2, 3, 4, 5, तो ठीक है, तो ठीक है दोस्तों, यह थी कुछ exercise, and collagen spondylitis के case में, जो कि आप लोगों को करनी है, अपने घर पे, हम लोग की आयरवेदिक निरो थेरपी complete होने, हो जाने के बाद भी कर सकते हैं, आप लोग इसको, और जब तक आप लोग नहीं आ पा रहे हैं, तब तक भी आ काफी अराम मिलेगा, अगर किसी तरह की कोई problem होती है, तो आपको उस exercise को उसी समय ही रोग देना है, और मेरे से संपर करना है, आप दिये हुए नंबर पे आप मुझे को call कर सकते हैं, मेरे को WhatsApp कर सकते हैं, और मैं कोशिस करूँगा कि आपकी समय से का जल्द से जल्द समाध तरहें, नमस्थाराइब।